सीखेंगे कि निफ्टी बैंक निफ्टी में एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी आप लोगों को जो मिलने जा रहा है उसके ऊपर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और बेस्ट ऑप्शन का ट्रेड हम लोगों को कहाँ पे मिलेगा। अगर आपको एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो फ्री वाले Telegram Channel में सीक्रेट सिग्नल दिए जाते हैं उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। ये लॉजिक प्योरली प्राइस एक्शन के ऊपर डिपेंड रहता है। अगर आपको एक price action based trading strategy develop करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको समझना पड़ेगा कि प्राइस एक्शन के बेसिक कंसेप्ट क्या है। उसी बेसिक कंसेप्ट को आप इंप्लीमेंट करना चालू कर दीजिए LIVE MARKET में, तो आपको धीरे धीरे एक अपना खुद का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आप डेवलप कर पाओगे और उसको यूज करने के बाद वो अगर कंसिस्टेंटली प्रॉफिटेबल रहेगा तो आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो सबसे पहले आप स्टार्ट कर लेते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है, ये डेली का स्पॉट का चार्ट मैंने आपके सामने लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि ये जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन को मार्केट ने तीन बार रिस्पेक्ट किया हुआ है और अभी बहुत ही क्रूशियल पॉइंट पर मतलब चौथी बार मार्केट यहाँ पर आ चुका है। तो अभी यहाँ से ब्रेकआउट देगा तो मार्केट ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा कैसे पता कर सकते हैं। एक बात प्राइस एक्शन के हिसाब से आप याद रखो कि कौन सा भी रेजिस्टेंस लेवल हो, अगर मार्केट एक लंबा ट्रैवल करके उसको ब्रेकआउट देता है तो वो ब्रेकआउट ज़्यादा टाइम पर सस्टेन नहीं होता। और अगर मार्केट इस लेवल के करीब आके कंसोलिडेट करता है और फिर ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पे एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मिलने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। और अदरवाइज यहाँ पर लंबा ट्रैवल करने के बाद ब्रेकआउट देगा तो वहाँ पे फॉल्स ब्रेकआउट की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। अभी जब आप इसके पीछे का साइकोलॉजिकल रीज़न पूछोगे और जब वो साइकोलॉजिकल रीज़न आपको पता चलेगा तब आप आसानी से आइडेंटिफाई कर पाओगे कि वो फॉल्स ब्रेकआउट होगा और एक्चुअल ब्रेकआउट होगा। जब भी मार्केट एक लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करके यहाँ पर पहुँचता है तो नीचे वाले जो लोगों ने यहाँ पर बाइंग किया रहेगा, बीच में जिन्होंने बाइंग किया रहेगा, उनको एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर मिलेगा। तो हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि वो प्रॉफिट बुक करना यहाँ पर प्रेफर करेंगे। उसकी वजह से क्या हो जाएगा, मार्केट ऊपर जाके फिर दोबारा नीचे आ जाएगा। अगर मार्केट इस लेवल पर कंसोलिडेट करता है और फिर एक ब्रेकआउट हम लोगों को मिलता है तो यहाँ पर क्या हो जाता है, ऑप्शन राइटर जो राइटिंग का पोजीशन बनाते हैं वो लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं। जब वो लोग निकलने की कोशिश करते हैं तो एक बड़ा बाइंग का ऑर्डर फ्लो आ जाता है। प्लस यहाँ पर साइड लाइन पर बैठे हुए लोग भी इसका बेनिफिट लेने के लिए इंटर हो जाते हैं और एक क्विक मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिलता है। जब भी मार्केट में एक बड़ा पोजीशन बिल्टअप होगा, जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट कंसोलिडेट होगा, कंसोलिडेट के बाद मार्केट ने जो ब्रेकआउट दे दिया उसके बाद एक क्विक और फास्ट मोमेंटम हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुका था। तो अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट नहीं करता है और ट्यूसडे के दिन मतलब 16 अगस्त के दिन मार्केट डायरेक्टली गैप अप के साथ ओपन हो जाता है तो उस केस में क्या हो जाएगा, मार्केट ऊपर की साइड में ज़्यादा सस्टेन नहीं हो पाएगा। अभी 17,800 का जो लेवल है वो ओपन इंटरेस्ट के डेटा के हिसाब से क्रूशियल लेवल निकल के आ रहा है, क्योंकि अगर हम लोग कॉल की साइड में देखेंगे तो one of the highest open interest यहाँ पर बिल्टअप हो चुका है। सेम 18,000 का जो लेवल है, 18,000 के लेवल पर कॉल की साइड में one of the highest open interest develop हो चुका है। तो ये क्या होगा, ये हमारे लिए रजिस्टेंस वन हो गया, ये रजिस्टेंस टू हो गया। अगर मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हो जाता है और यहाँ से मार्केट कंसोलिडेट करके फिर दोबारा इस ट्रेंड लाइन के करीब आता है और जैसे ही मार्केट ट्रेंड लाइन के करीब आएगा, अगर डेली चार्ट के ऊपर एक हैमर कैंडल बनाता है या फिर कोई बुलिश इनगल्फिंग का पैटर्न बनाता है तो यहाँ से मार्केट एक क्विक बाउंस बैक हम लोगों को दे सकता है। इमीडिएट अगर गैप अप ओपन होता है तो उस ट्रेड में आप ज़्यादा दिलचस्पी मत लीजिए, क्योंकि यहाँ पे फॉल्स ब्रेकआउट होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। अगर हम लोग यहाँ पर प्राइस एक्शन का कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करें तो हमें बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब मिल सकता है। 16 तारीख का दिन हमारे लिए अहम रहेगा। 16 तारीख के दिन मार्केट जो भी हाई और लो बनाएगा वो हाई और लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इस हाई लो के ऊपर आगे का मोमेंटम डिपेंड रहेगा। अगर मार्केट को रिवर्स आना है तो market singly one time touch करता है और इमीडिएटली रिवर्स घूम जाता है, ये हम लोगों ने ऑलरेडी देखा हुआ है। तो अगर 16 तारीख के दिन जो कैंडल बनेगा वो उसका लो अगर इमीडिएट नेक्स्ट डे ब्रेक हो जाता है तो मार्केट नीचे आ सकता है, या फिर मार्केट अगर यहाँ पे कंसोलिडेट हो जाता है और फिर उसका हाई दो तीन दिन के बाद ब्रेक करता है तो मार्केट ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है। तो हाई प्रोबेबिलिटी यह है कि 16 अगस्त के दिन मार्केट एक गैप अप ओपन हो सकता है। गैप अप ओपन होने के बाद इमीडिएट हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे, पहले प्राइस एक्शन को देखेंगे, फिर ओपन इंटरेस्ट के देखेंगे और फिर उसके बाद मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में अपडेट कर दूंगा, जहां पे मैं बैंक निफ्टी निफ्टी ऑप्शन के फ्री के सिग्नल्स देता हूं। ये फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, जहाँ पे दो लाख से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर ये अपॉर्चुनिटी मिलने के बाद हम लोग डिसीजन लेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अभी प्राइस एक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट बात रहती है कि मार्केट कौन से लेवल को ब्रेक कर सकता है और कौन से लेवल को होल्ड कर सकता है। ये हम लोग प्राइस एक्शन से कैसे डिसाइड करें। अभी हम लोगों के पास एक रेजिस्टेंस लेवल बना हुआ है और एक सपोर्ट लेवल बन चुका है। जब भी मार्केट को इस लेवल को ब्रेक करना रहेगा या इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करना रहेगा तो ओपन इंटरेस्ट के डेटा में हमें पहले से ही आइडिया आ जाता है कि मार्केट कौन से लेवल को ब्रेक कर सकता है। मान लो कि मार्केट 16,600 के लेवल के ऊपर मतलब बीच में ट्रेड कर रहा है और ये 17,000 का इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल है। तो जैसे जैसे मार्केट ऊपर बढ़ता जाएगा, यहाँ पर 17,000 के लेवल के ऊपर जो कॉल राइटर बैठे रहेंगे वो लोग यहाँ से एग्जिट होना चालू हो जाएंगे। अगर मार्केट ऊपर जाते समय ये लोग यहाँ से एग्जिट हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि मार्केट इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर जा सकता है।
अगर मार्केट ऊपर जा रहा है और यहाँ पर लोग एग्जिट नहीं हो रहे बल्कि ऐड हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये रेजिस्टेंस लेवल जो है ये रेजिस्टेंस लेवल स्ट्रांग होते जा रहा है। तो जैसे ही मार्केट इस लेवल के करीब जाएगा दोबारा मार्केट नीचे आने की हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ट्यूसडे के दिन ऑब्जर्व करेंगे कि किस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा बनता है और फिर उसके बाद हम लोग ट्रेडिंग का डिसीजन ले लेंगे। जो लोगों को मेरा फ्री का ऑप्शन चेन का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हो। बैंक निफ्टी का जो एनालिसिस है वो मैं कल के वीडियो में आपको डाल दूंगा कि वहाँ पे कौन से ऑप्शन में बेस्ट अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिल सकता है। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलता है नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.